Welcome to AtoZ study point. मैं प्रदीप सर, आज हम क्लास लेके आए हुए हैं khortha भाषा के विलोम शब्द, जो कि आप sahayak aachary परीक्षा अब देने के लिए जा रहे हैं और बहुत कैंडिडेट ऐसे हैं जिसने एग्जाम भी लिख दिए हैं। तो व्याकरण के इस खंड में khortha भाषा में खंड क में क्वेश्चन क्या-क्या पूछा जाता है, तो व्याकरण चैप्टर से khortha भाषा का वर्ण विचार पूछा जाता है, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, कारक, विशेषण, काल, क्रिया, समास, अव्यय, वाच्य, वाक्य के भेद, विपरीतार्थक शब्द, ऊनार्थक शब्द, ये सभी khortha भाषा में ये क्वेश्चन को पूछे जाते हैं। तो आज की क्लास की शुरुआत कर रहे हैं दोस्तों khortha भाषा के विलोम शब्द, और नेक्स्ट क्लास में भी ले आएंगे ऊनार्थक शब्द और काल, क्रिया, समास, ये सभी के बारे में हम क्लास एक एक करके लेके आएंगे। तो आज की शुरुआत कर रहे हैं विलोम शब्द से। जैसा कि देख रहे हैं khortha भाषा विलोम शब्द, कन कन, कन कन का अर्थ क्या होता है? धीपल, यानी उल्टा शब्द, विलोम शब्द जिसको कहा जा रहा है वो आपको कहता है। जिसको कहता है भोरल, भोरल को उल्टा शब्द क्या कहेंगे? खाली कहेंगे। जो कहता है भरा हुआ उसको कहते हैं क्या? भोरल, उसको कहते हैं उल्टा में खाली। अगर किसी को कहते हैं अरवा, अरवा को क्या कहते हैं? उसना। अरवा का मतलब हो गया अरवा चावल, अरवा चावल हो गया, तो यहाँ क्या हो गया? उसना चावल, तो ये क्या हो गया? अरवा, और इसका उल्टा विलोम में होगा उसना। अब यहाँ आइग, आइग का मतलब हो गया क्या होता है? ये तो khortha भाषा में पढ़ रहे हैं, तो ये आइग का मतलब होता है आग। तो आग अगर लिखेंगे यहाँ पर तो ये गलत हो जाएगा। तो khortha भाषा में जो होता है उसको आइग पढ़ा जाता है, उसका उल्टा होता है पानी। अब यहाँ है खिदोर, खिदोर और ये हो गया फरीज। तो इस तरह से देखें ये शब्द आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब जैसे देखें अमीर, अमीर का उल्टा क्या होता है? गरीब होता है। बेस, बेस उसके मतलब होता है बेकार, उल्टा शब्द को पढ़ेंगे बेस, जो बहुत बढ़िया है, और एक होता है जो कुछ नहीं है, तो वो यानी बेस का मतलब होता है बहुत अच्छा, और उसका उल्टा शब्द क्या होता है? बेकार होता है। अब यहाँ हो गया खुचना, खुचना का उल्टा शब्द होता है मोटा होता है। जनी, जनी का उल्टा क्या होता है? मर्द होता है। इस चीज़ को आप याद रख लें, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब फूल है, फूल का उल्टा शब्द क्या होता है? कांटा होता है। अब थुल थुल, थुल थुल का उल्टा शब्द क्या होता है? लिटिर पिटिर। अब यहाँ दिया है पतला, पतला का उल्टा शब्द कहेंगे गाढ़ा होता है। चोख, चोख का मतलब तेज धार वाला होता है, उसको क्या कहेंगे? भोथर। चोख को उल्टा क्या कहेंगे? भोथर कहेंगे। माई का उल्टा क्या कहेंगे? बाप कहेंगे। यहाँ देखिए माँ नहीं है, यहाँ पर माँ यो दिया है, तो माई का उल्टा क्या होता है? बाप होता है।
अब नजीक, नजीक का मतलब होता है नज़दीक, उसका उल्टा क्या कहते हैं? दूर कहते हैं। अब यहाँ पर दिया है कांचा, कांचा का उल्टा क्या होता है? पाकल। कोई भी वस्तु जैसे कांचा होता है और कोई यदि आग में देते हैं वो पक जाता है, तो कांचा का उल्टा क्या हो जाता है? पाकल हो जाता है। अब यहाँ हो गया भींगल, भींगल का मतलब है आप पानी में जा रहे हैं, कोई कपड़ा आपका भींग गया तो उसका उल्टा क्या होता है? सूखल, यानी भींगल का उल्टा हो गया आपका सूखल। यहाँ देखे हैं हदकल, हदकल का उल्टा शब्द होगा निझाल। अब यहाँ देखें महंग, महंग यानी महंगा जिसको कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? महंग। तो महंगा का उल्टा क्या हो गया? सस्ता हो गया। अब यहाँ है नाया, नाया क्या है? खोरठा है। अब इसको उल्टा में क्या करेंगे? पुरान होता है। अब यहाँ छाया है, तो छाया का उल्टा क्या कहते हैं? रौद कहते हैं। रौद का मतलब है जहाँ पूरा धूप होता है उसको कहते हैं। तो छाया का उल्टा क्या हो जाएगा आपका? रौद हो जाएगा। अब यहाँ कोका, कोका का उल्टा क्या कहेंगे? लबरा कहेंगे। और यहाँ देखते हैं भात, भात का उल्टा क्या होता है? तियन होता है। देखिए ये शब्द क्या है? खोरठा भाषा के विलोम शब्द आप पढ़ रहे हैं। भात का उल्टा शब्द क्या हो गया? तियन हो गया। पूरब, पूरब का उल्टा क्या? पश्चिम होगा, ना कि पश्चिम होगा। पूरब का उल्टा शब्द क्या होगा? पश्चिम होगा। और उत्तर का क्या होगा? दक्षिण होगा, ना कि दक्षिण होगा। इस चीज़ को आप याद रखें। अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर दिया है चांद, चांद का क्या होता है? सूरज होता है। चांद का सूरज उल्टा शब्द नहीं होगा दोस्तों, चांद का उल्टा शब्द सूरज होगा, याद रखें। ये हो गया घार, घार मैंने हो गया घर, घर का उल्टा क्या होता है? आंगना होता है। जनी मर्द होता है। चढ़ान नवान होता है। पसरल सिकुरल, क्या होगा? पसरल मैंने फैलाया हुआ, सिकुरल मैंने सिकुड़ा हुआ है। चाकर का साकर होगा उल्टा शब्द। चौड़ा का संकीर्ण याद कर सकते हैं। राजी का नाराज बोल सकते हैं। भोरल का खाली कर सकते हैं। तो भोरल मैंने कोई चीज़ भरा हुआ है तो उसको खाली कहेंगे। ये हो गया मंगनिक, मंगनिक मैंने उधारी होता है, तो खोरठा भाषा में क्या कीनल कहेंगे। गोला का मुनिस कहेंगे। मालिक है, मालिक का नौकर कहेंगे। बुधगर, बुधगर का जो बहुत अच्छा जानता है, बुधगर जिसको कहता है, उसको कहते हैं बोका। खोरठा भाषा में क्या कहेंगे? बुधगर को बोका कहते हैं। यहाँ है पातर, पातर को क्या कहते हैं? मोटाइल। पातर का मतलब जो कोई दुबला पतला लड़का होते हैं तो पतला रहता है, तो उसका उल्टा क्या होगा? मोटाइल लड़का होता है। तो पातर का उल्टा क्या होगा? मोटाइल। अब यहाँ करिया, करिया गोर, यानी करिया का मतलब जो पूरा काली है तो उसको उल्टा हम क्या कहते हैं? गौरा कहते हैं। यानी करिया का उल्टा हो गया गोर।
ओसार, ओसार का उल्टा क्या होगा? डांगा होगा। पाकल का होगा कच्चा या कांच कहेंगे। खींचा, खींचा का क्या है? जोबाइल कहेंगे। जो मान लिया कोई भी चीज़ खींचा होता है, कोई वस्तु, जैसे घंघरा देखते हैं खींचा होता है, खीरा देखते हैं खींचा होता है, और जो पक जाता है पूरा उसको क्या कहते हैं? जोवाइल कहते हैं। तो इस तरह से याद रख सकते हैं। अंधूरिया, अंधूरिया को क्या कहते हैं? इंजोरिया। जैसे अंधेरा रात होता है और इंजोरिया चांदनी रात होता है, तो अंधूरिया को क्या कहते हैं? इंजोरिया कहते हैं। ये सभी आप खोरठा भाषा में विलोम शब्द को आप पढ़ रहे हैं। कांदना का क्या कहते हैं? हंसना। कांदना का मतलब वो रोता है, कानना जिसको कहते हैं, उसका उल्टा क्या होगा? हंसना होगा। आगू का क्या होगा? पीछू होगा। जैसे आपके आगे का भाग, आपके पीछे का भाग, तो आगू का उल्टा क्या होगा? पीछू होगा। कम, कम का उल्टा क्या होगा? बेसी होगा। ऊपर का उल्टा हेठ होगा। चिकन का उल्टा होगा खरखस होगा। और लुई लुटगर का होगा बेलूरा होगा। तो जिसको कोई बुद्धि ज्ञान नहीं होता उसको बेलूरा कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? लुटगर कहते हैं। जैसा कि देख रहे हैं आपका बोर्ड है, तो बोर्ड को क्या कहेंगे? छोट कहेंगे। आयल का क्या कहेंगे? गेल कहेंगे। कोई मैंने आ गया आपके घर में और कोई चला गया, तो चला गया उसको गेल कहते हैं। कोई आया तो उसको आयल कहते हैं, आयल का गेल कहते हैं। मोरल का जियल, कोई अगर मर गया है तो उसको मोरल कहेंगे, कोई जिंदा है तो उसको जियल कहेंगे। मैं ही उसको मोटा कहेंगे। खाटी मेसर कहेंगे, उल्टा शब्द है। चनफनिया को हेजा मार कहेंगे, घेरल को फांका कहेंगे और पसरल को डूबा कहेंगे। उठल को बैठल कहेंगे। हिंदे के हुंदे कहेंगे। कोई चीज़ कहता है इधरे कहता है तो उधरे कहता है, तो हिंदे को हुंदे कहेंगे। यहाँ है गुलगुल, गुलगुल को क्या कहेंगे? खब खब कहेंगे। ये उल्टा शब्द है। ये मतलब बहुत विचित्र खोटा शब्द होता है जिसको सुनकर आपको हंसी लगती हो। जैसे कहते हैं सिराइल, सिराइल को क्या कहते हैं? वाचल कहते हैं। और गोड़ का कहते हैं मूड। अब यहाँ कड़ कड़, कड़कड़ को क्या कहते हैं? लूह पुछू कहते हैं। और कुलल को खटल कहते हैं और खुजल को बांधल कहते हैं। जो कोई खुल गया उसको खुजल कहते हैं, कोई बांधा उसको बांधल कहते हैं। अब यहाँ सगटल, संगटल को क्या कहते हैं? भदटल कहते हैं। और छितराइल को क्या कहेंगे? तो इसको संतल कहेंगे। और तोपल को उटकल कहेंगे और मॉडल को छाडल कहेंगे। ये सभी दोस्तों ये सब विलंब सब था। आज का क्लास कैसा रहा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.